Hello friends, Narrine's Kitchen में आज मैं आप सबके लिए बहुत ही एक्सपेंसिव और टेस्टी chocolate truffle cake की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे खाने में बहुत ही मज़े के लगते हैं और इसे आज हम घर में बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे। तो फिर चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर 300 ग्राम डार्क चॉकलेट कंपाउंड ली हूँ। फ्रेंड्स, इसे देखिए, इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे क्योंकि हम फ्रॉस्ट इससे इसी से ही केक की फ्रॉस्टिंग करेंगे। आप सोच रहे हैं कि चॉकलेट से कैसे करेंगे? जी हाँ, बिल्कुल बेकरी स्टाइल का हम Truffle cake बनाएँगे। तो हम इससे छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से कट कर ले रहे हैं। देखिए, पूरे बिल्कुल अच्छे से कट कर लिए हैं, रफली चॉप कर लेना है बस। दूसरे साइड गैस पे मैंने पैन चढ़ा दिया है और इसमें मैं हाफ कप मिल्क डाल रही हूँ। साथ ही जो कटे हुए हम चॉकलेट कंपाउंड को भी इसी में डाल दे रहे हैं और इसे कंटिन्यूस चलाते रहेंगे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखना है, बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो जाना चाहिए। मेल्ट होने तक हमें इसे पकाते रहना है। देखिए, ये हमारा गनाश बन के इस तरह से रेडी हो गया, बिल्कुल स्मूथ सा गनाश बन गया है। देखिए, बहुत ही अच्छी तरीके से अब हम फ्रेंड्स इसे थोड़ी देर के लिए इसी तरह से रूम टेम्परेचर में ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये गनाश हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दे रहे हैं क्योंकि इसी से ये आधे घंटे के लिए हम फ्रिज में इसे रखेंगे, जिससे हमारा इसी से ट्रफल बनेगा। इसी से ही हम आज फ्रेंड ट्रफल बनाएँगे। जब तक गनाश हमारा सेट हो रहा है अच्छे से, तब तक हम यहाँ पर केक के बेस के रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है और इसमें हाफ कप में दूध डाल रही हूँ, साथ ही हाफ कप शुगर पाउडर, साथ ही वन फोर्थ कप हम यहाँ पर रिफाइंड सनफ्लावर ऑयल डाल रहे हैं और वन टीस्पून के जैसे वैनिला एसेंस डाल रहे हैं और सभी को अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर लेंगे। शुगर को मेल्ट होने तक इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे हम। ये हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसके ऊपर हम एक छन्नी रख रहे हैं। अब हम इसमें वन कप मैदा डाल रहे हैं, साथ ही three tablespoon dark cocoa powder डाल रहे हैं। इसमें बहुत अच्छा सा कलर आता है और बहुत ही अच्छा सा चॉकलेटी फ्लेवर आएगा। साथ ही साथ वन फोर्थ कप हम यहाँ पर मिल्क पाउडर ऐड कर रहे हैं। इसमें साथ ही वन टीस्पून मैं बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। इन सारी चीज़ों को हम छान लेंगे। देखिए, ये हमारा अच्छे से छान लेना है, इसी तरह से छान ली हूँ। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ड्राई इंग्रेडिएंट्स और वेट इंग्रेडिएंट्स दोनों को बिल्कुल अच्छे से एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए मिक्स करना है। ये हमेशा ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, केक का बैटर को हमेशा एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए उसे मिक्स करिएगा। देखिए, बिल्कुल अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। हमें थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है फ्रेंड, तो इस टाइम पे मैं यहाँ पर थोड़ा सा टू टेबल स्पून और मिल्क ऐड कर ले रही हूँ। इसकी कंसिस्टेंसी को आ, सही करने के लिए। देखिए, ये हमारा बैटर थोड़ा सा और पतला हो गया है। हमें बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा ना बहुत ज़्यादा पतला करना है। इस तरह से फ्लोरी कंसिस्टेंसी रहना चाहिए। देखिए, इस तरह से फ्लोइंग कर कंसिस्टेंसी हमारा रहनी चाहिए। इस तरह से देखिए, ये हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसकी कंसिस्टेंसी भी ठीक है। इसी टाइम में मैं इसमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा को एक्टिव करने के लिए वन टेबल स्पून हम यहाँ पर विनेगर ऐड कर रहे हैं। देखिए, और इसे भी मिक्स करते हुए अच्छे से चला लेंगे। देखिए, बिल्कुल ही एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये हमारा बैटर बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया। देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल रनिंग है। इसी ऐसे ही कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए। अब मैं यहाँ पर छः इंच का आज स्क्वायर टिन ली हूँ। इसमें मैं लाइनिंग करके और सेट कर ले रही हूँ। देखिए, बटर पेपर से लाइनिंग कर रही हूँ। अब इसमें जो हमारा बैटर रेडी किया हुआ है उसे डाल दे रही हूँ। अब हमें इसे अच्छे से टैप टैप कर लेना है। फ्रेंड्स, इसी टाइम में, इसी बीच मैंने ओवन को 180 डिग्री सेल्सियस में प्रीहीट करने के लिए 10 मिनट के लिए रख दिया था। सेट हो गया है। अब हम इसे ओवन में रख दे रहे हैं। ये फ्रेंड्स, हमारा ओवन ऑलरेडी प्रीहीट हो चुका है। इसे मैं रख दे रही हूँ। थर्टी से थर्टी फाइव मिनट के लिए हम इसे बेक करने के लिए रख दे रहे हैं। जब तक हमारा केक बेक हो रहा है, हम यहाँ पर हमारा गनाश था वो बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है, सेट हो चुका है। इसे हम थोड़ा सा बीट कर लेंगे, इलेक्ट्रिक बीटर से हम थोड़ा सा बीट कर लेंगे कम, ताकि हमारा ये केक में फ्रॉस्टिंग करने का लायक हो जाए। यहाँ पर थोड़ा सा देखिए, इसे हमें 20 से 30 मिनट ज़्यादा से ज़्यादा हमें बीट करना है। देखिए, इस तरह से हमें व्हिप करना है। ये हमारा बस ज़्यादा नहीं, बस 20 से 30 सेकेंड हमें व्हिप करना है। देखिए, ये रेडी हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, केक का स्पंज भी बन के रेडी हो गया है बिल्कुल अच्छे से। देखिए, इसका हमारा बटर पेपर निकाल देते हैं। देखिए, बिल्कुल बहुत ही सॉफ्ट और बना है, स्पंजी बना है। इसके हम आज टू पार्ट में कट करेंगे। सबसे पहले ऊपर वाला लेयर को हम हटा देंगे जो अनसेप रहता है थोड़ा सा। अब इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे बीचों बीच। ये देखिए, हमारा टू पार्ट हो गया है। अब मैं टर्निंग टेबल में थोड़ा सा यहाँ पर ये ट्रफल को थोड़ा सा लगा दे रही हूँ। इसके ऊपर एक पार्ट रख रही हूँ और यहाँ पर शुगर सिरप से इसे सोक कर दे रही हूँ। ये friends, sugar syrup normal one teaspoon sugar और थ्री टेबल स्पून पानी देके हम बनाए हैं। इस सिरप को अच्छे से स्पंज में फैला देंगे। इसे मॉइस्चर बना रहता है, बहुत सॉफ्ट रहता है। अब इसके ऊपर जो है, यहाँ पर हम ट्रफल रखेंगे। देखिए स्पैचुला से हम ट्रफल डाल रहे हैं और इस तरह से इसे पैलेट नाइफ से बहुत ही ध्यान से फ्रेंड्स और आहिस्ता से इसे बहुत ज़्यादा हड़बड़ी नहीं करना है। ये नॉर्मल क्रीम, व्हिपिंग क्रीम के जैसा नहीं है फ्रेंड्स, उतना लाइट नहीं होता है, ये थोड़ा सा हैवी होता है। इसे बहुत ही मतलब बहुत ही एहतियात से इसे स्प्रेड करना पड़ता है। देखिए इस तरह से पैलेट नाइफ से फैला लेना है। ये हमारा फैल चुका है। इसके ऊपर एक और लेयर रख रहे हैं, उसे भी शुगर सिरप से हम सोक कर देंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर भी ये हम ट्रफल रखेंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड, इस तरह से बनाने से बहुत ही ज़्यादा एकदम चॉकलेटी फ्लेवर रहता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और रिच सा फील होता है, बिल्कुल हाई फाई बेकरी के जैसे। अब इसे चारों तरफ बिल्कुल अच्छे से हमें स्प्रेड कर देना है और इसे अच्छे से स्मूथ कर लेना है। हम इसी से पैलेट नाइफ से ही फ्रेंड्स स्मूथ कर ले रहे हैं। आप चाहे तो कॉम का भी यूज कर सकते हैं बस चिकना करने के लिए। इस तरह से देखिए हमारा ये हमारा चारों तरफ से अच्छे से बिल्कुल स्मूथ हो चुका है। देखिए बिल्कुल ही अच्छे से स्मूथ हो गया है। इसे ज़्यादा हमें नहीं करना है। अगर फ्रेंड इसे स्प्रेड करते टाइम जब आपका स्पैचुला अगर काम ना करता हो, जाम हो जाता हो, तो आप आप साइड में गर्म पानी रखिएगा, उसमें इस तरह का नाइफ़ को डिप करिएगा, फिर इसको अच्छे से पोंछ के फिर से इसमें काम करिएगा, बिल्कुल अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। ये चॉकलेट है ना फ्रेंड्स, थोड़ा सा दिक्कत होता है, इसलिए इसे बहुत ही संभल के काम करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा हड़बड़ाने का नहीं है। ये देखिए हमारा स्मूथ हो गया है बहुत अच्छे तरीक़ा से। अब हम एक थोड़ा इसके ऊपर थोड़ा सा फूल बना देते हैं, क्योंकि ये हमारा जो ट्रफल है वो थोड़ा सा बच गया था, उसे पाइपिंग बैग में डाल दी हूँ और यहाँ पर इस नोजल लगा दी हूँ। और इसमें थोड़ा सा हम एक साइड में इस तरह से फ्लावर बना दे रहे हैं, रोज़ फ्लावर, जिससे हमारा केक का लुक बहुत ही अच्छा आएगा। पूरा में हम नहीं बना रहे हैं फ्रेंड, एक साइड बना रहे हैं। आप अपने हिसाब से जैसे चाहे वैसा डेकोरेट कर सकते हैं। इस तरह से हम देखिए ये कंप्लीट हो गया है। अब बीच में एक हम फ्लावर बना दिए हैं। अब इसको जो बचा हुआ पार्ट है, खाली जगह है, यहाँ पर हम थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दे रहे हैं ताकि बहुत अच्छा लगे, खूबसूरत सा लगे। इसके लाइनिंग में भी हम स्प्रिंकल से ऐसा लाइनिंग कर दे रहे हैं। ये देखिए हमारा chocolate truffle cake बन के रेडी हो गया है फ्रेंड्स। देखिए कितना इजीली, कितना आसानी से और कम टाइम में हमारा बन के रेडी हो गया है। बस इसी चॉकलेट को हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल होता है फ्रेंड, तो उसे आप ध्यान रखिएगा। बाकी ये फटाफट केक आपका बन जाएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर से लाइक शेयर कीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमें Facebook और INSTAGRAM में भी ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।